ये जो पैसा है ना, ये बड़ी चंचल चीज़ है, बहुत चंचल चीज़ है, लेकिन असली अमीर को ये पता होता है कि मैं ऐसा क्या करूं कि मेरे पास से चारों तरफ से पैसा आता रहे, आता रहे, आता रहे। और जो नकली अमीर होते हैं उनके पास से ये पैसा जाता रहता है।
जाता रहता है, जाता रहता है, जाता रहता है, जाता रहता है, जाता रहता है। सुबह उठते हैं पैसा जाता है, सुबह उठते हैं पैसा जाता है, दोपहर में जाता है, शाम को जाता है, रात को जाता है, सुबह जाता है, जाता रहता है, जाता रहता है, जाता रहता है।
फ्रेंड्स, यहाँ पर आज जो बातें मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ध्यान से आप समझिएगा, इंप्लीमेंट कीजिएगा, तभी आपके पास पैसा आता रहेगा, वरना नकली अमीर की तरह से आपके पास से पैसा हमेशा जाता रहेगा। योगीराज के बेटे लड्डू ने योगीराज से कहा कि पापा, मैं बड़ा होकर अमीर बनूंगा या गरीब, और मुझे ये भी बताएं कि असली अमीर और नकली अमीर में क्या अंतर होता है। तो योगीराज ने लड्डू से कहा कि बेटा, कुछ दिन पहले मैं दो लोगों से मिला, Sudhir Binod और Lallan Singh. तो लड्डू बोला, पापा Sudhir Binod और Lallan Singh तो तीन आदमी हो गए। तो योगीराज ने कहा कि Sudhir Binod एक ही आदमी का नाम है और Lallan Singh दूसरा आदमी है। जब मैं Lallan Singh से मिला तो मुझे लगा ये तो बहुत बढ़िया आदमी है, ये तो बहुत रिच आदमी है, इसके पास तो बहुत बड़ी लग्जरी गाड़ियां हैं, इसके चारों तरफ तो लोग घूमते रहते हैं, ये बहुत अधिक ब्रांडेड कपड़े पहनता है, बहुत अधिक पैसा खर्च करता है, बहुत अधिक पार्टी करता है, चलो इससे दोस्ती बढ़ाई जाती है। धीरे धीरे मेरी और Lallan Singh की दोस्ती बढ़ती चली गई। जब दोस्ती बढ़ती चली गई तो हम बहुत सारा समय साथ साथ बिताने लगे और धीरे धीरे मुझे पता लगने लगा कि Lallan Singh की वास्तविकता क्या है। Lallan Singh जिसका बहुत अच्छा बिजनेस था, बहुत अधिक पैसा कमाता था, लेकिन उसके काम करने के तरीके में एक कमी थी। मैंने देखा कि वो अधिक पैसा कमाने के बावजूद भी वो बहुत सारा पैसा लोन पर ले लेता था और लोन पर लिए पैसे से कभी वो घूमने चला जाता था, कभी वो पिकनिक ट्रिप पर जाता था, कभी वर्ल्ड टूर करता था और धीरे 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 उसके ऊपर लोन बढ़ता चला जा रहा था। मैंने देखा कि उसके पास महंगी घड़ियां हैं, उसके पास महंगे गैजेट्स हैं, महंगे लैपटॉप्स हैं और वो उन सभी का प्रयोग करने के लिए और उनको खरीदने के लिए क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करता है। और एक दिन जब Lallan Singh अपने ऑफिस में अपना सिर पकड़कर बैठा हुआ था तो मैंने उससे पूछा कि अरे यार Lallan Singh, क्या हुआ? तो उसने बताया, यार एक तारीख आते ही ना मेरे दिल की धड़कनें तेज हो जाती हैं, क्योंकि सबसे पहले मकान मालिक अपना किराया लेने आता है, फिर उसके बाद 5 तारीख को गाड़ी की बैंक की किस्त लगी होती है, उसके बाद मुझे 10 तारीख को क्रेडिट कार्ड की पेमेंट करनी होती है, उसके बाद बहुत सारे लोग हैं जिनको मुझको इंटरेस्ट पे करना होता है, जिनसे मैंने कैश लोन लिया हुआ है, और 25 तारीख आते आते मेरा सारा पैसा जो भी मैंने कमाया होता है वो सब खर्च हो जाता है। तो Lallan Singh से मैंने पूछा कि आपकी कमाई आती कहाँ से है? उसने कहा कमाई का मेरा एक ही सोर्स है और वो है मेरा बिजनेस। जब मैं काम करता हूँ तो पैसा आता है। और भाई योगीराज, अब मैं इस झंझट से निकलना चाहता हूँ, मुझे कुछ तरकीब बताओ। उसी दौरान योगीराज ने बताया कि मेरी मुलाकात जो Sudhir Binod से हुई थी, मैंने उससे मेलजोल और बढ़ाया, मैं उससे लगातार मिलता रहा, उससे मेरी अच्छी मित्रता हो गई। और जब मैं उसके पास पहुंचता था तो मैं देखता था उसके ऑफिस के बाहर हमेशा लोगों की लाइन लगी रहती है, वो उससे मिलना चाहते हैं। मैंने पूछा कि ये लोग क्यों आए हैं? तो कई बार कुछ लोग इंटरेस्ट पे करने आते थे। तो sudhir binod ने मुझे बताया ये वो लोग हैं जिनको पैसा मैंने उधार दिया हुआ है। फिर कुछ लोग और आते हैं तो sudhir binod कहता है ये वो लोग हैं जिनको मैंने अपनी प्रॉपर्टी किराए पर दी हुई है, ये मुझे किराया देने आते हैं। फिर कुछ लोग और आते हैं तो मैंने पूछा आप ये लोग क्यों आए हैं? उसने कहा ये वो लोग हैं जिनके बिजनेस में मैंने इन्वेस्ट किया है और ये उस बिजनेस से जो प्रॉफिट कमाते हैं उसका शेयर मुझे पे करने आते हैं। मैंने देखा एक तारीख से 25 तारीख तक sudhir binod के पास हर तरफ से पैसा आता है। मतलब जब वो काम करता है तब भी उसके पास पैसा आता है और जब वो काम नहीं करता तब भी उसके पास पैसा आता है। sudhir binod ने अपनी एक्टिव और पैसिव दोनों तरह की इनकम पर काम किया है। वहीं Lallan Singh ने अपनी केवल active income पर काम किया है, लेकिन अपनी active income को सही तरीके से निवेश नहीं किया, सही तरीके से इन्वेस्ट नहीं किया और अपने ऊपर लोन इतने बढ़ा लिए जिसकी वजह से वो कर्जे के बोझ तले दबा जा रहा है और जो उसकी इनकम है वो लगातार घट रही है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता जाता है पैसे की जो वैल्यू है वो घटती जाती है। 1947 में एक डॉलर एक रुपए के बराबर था और आज जो पैसे की वैल्यू है वो बहुत अधिक घट गई है। एक डॉलर लेने के लिए हमें 72 रुपए देने पड़ते हैं। इसका मतलब हमारे पैसे की वैल्यू हमेशा डिग्रेड हो रही है। इसीलिए ज़रूरत है पैसे को इस तरह से निवेश करने की कि हम उस पर appreciation लेते रहें। और योगीराज ने लड्डू को समझाया कि बेटा sudhir binod जो है वो हमेशा Asset Class चीज़ों को खरीदता है, जबकि Lallan Singh हमेशा लायबिलिटी क्लास चीज़ों को खरीदता है। तो लड्डू ने पूछा कि पापा ये Asset Class और लायबिलिटी क्लास चीज़ों में क्या अंतर है? तो योगीराज ने कहा कि Asset Class हर वो चीज़ होती है जिसको खरीदने पर आपकी वैल्यू हमेशा अप्रिशिएट होती है और उससे एक इनकम जनरेट होती है। मतलब अगर आपने किसी प्रॉपर्टी को खरीदा, अगर आप उसमें खुद रह रहे हैं तो वो एक लायबिलिटी क्लास है, उसकी वैल्यू तो appreciation होगा लेकिन आप उस प्रॉपर्टी को बेचेंगे नहीं, उस पर बहुत सारा खर्चा होगा, टैक्स, उसकी मेंटेनेंस, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, तो ये लायबिलिटी क्लास हो जाएगा। लेकिन वही हाउस, वही घर अगर आपने किसी को किराए पर दिया है तो उससे मिलने वाला किराया आपके लिए रेंटल इनकम होगा, फिर वो एसेट जो होगी वो Asset Class में होगी। ठीक इस तरह से अगर आप कोई गाड़ी खरीदते हैं तो जो गाड़ी आपने अपने पर्सनल यूज़ के लिए खरीदी है वो एक लायबिलिटी क्लास एसेट है, मतलब उसमें हमेशा आपको खर्चा करना पड़ेगा, उसका इंश्योरेंस है, उसकी मेंटेनेंस है, उसका डीजल पेट्रोल है और बहुत सारे खर्चे गाड़ी पर, वेयर एंड टीयर है, वो सब आपको करने पड़ेंगे। लेकिन अगर अपनी गाड़ी को आप टूर एंड ट्रैवल में यूज़ करते हैं, उसको रेंट पर देते हैं, उसको टूर एंड ट्रैवल में चलाते हैं, तो उससे मिलने वाली इनकम आप वो Asset Class में काउंट होगी। इसके अलावा अगर आप अपने बिजनेस में जितना भी प्रॉफिट अर्न करते हैं उसका 10% हमेशा इन्वेस्ट करें।
जिसमें आपको मिलने वाला रिटर्न इकोनॉमी में होने वाले इन्फ्लेशन से ज़्यादा हो। और अपने अंदर एक हैबिट डेवलप करें कि Asset Class चीज़ों को ज़रूर खरीदें, और Asset Class चीज़ों को आप खरीदेंगे तो आपकी इनकम लगातार बढ़ती रहेगी और बेटा आप एक असली अमीर बन जाएंगे। अगर आप Lallan Singh की तरह केवल लायबिलिटी क्लास चीज़ें खरीदेंगे तो आप धीरे-धीरे गरीब हो जाएंगे या लोगों के सामने केवल नकली अमीर बनकर रह जाएंगे। इसीलिए ज़रूरत है पांच ऐसी चीज़ों को करने की। अगर आपने अपने जीवन में इन पांच चीज़ों को किया तो आप भी असली अमीर बनेंगे और sudhir binod की तरह आगे बढ़ते जाएंगे। तो योगीराज ने अपने बेटे लड्डू को समझाया कि बेटा आज मैं आपको जीवन के पांच ऐसे नियम बता रहा हूं, अगर आप इन पांचों नियमों को फॉलो करेंगे तो आप हमेशा असली अमीर बनेंगे और जीवन में आप बहुत अधिक पैसा कमाएंगे। नंबर वन, जो भी इनकम आप कमाएं उसका दस परसेंट से लेकर चालीस परसेंट तक सेव ज़रूर करें, क्योंकि सेविंग ही फ्यूचर में आपके काम आने वाली है। और न केवल सेव करें, आप जितनी भी इनकम को सेव करते हैं उसको इन्वेस्ट करें। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट बात यह नहीं है कि आप कितना पैसा सेव करते हैं, इंपॉर्टेंट बात यह है आप उस सेविंग को किस तरह से इन्वेस्ट करते हैं। इसीलिए उसको हाईएस्ट रेट ऑफ रिटर्न मिलने वाले अपॉर्चुनिटीज़ में ही इन्वेस्ट करें। दूसरी महत्वपूर्ण बात, इनकम के बहुत सारे सोर्स बनाएं। मतलब जो काम आप एक्टिवली कर रहे हैं, जिसमें आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, जिसमें आप अपना टाइम दे रहे हैं, उससे आने वाली इनकम के साथ-साथ ऐसे सोर्स ज़रूर बनाएं जिसमें आपकी इन्वॉल्वमेंट के बिना आपको अर्निंग आए, जैसे rent on property, interest on loan, income from mutual fund, income from other businesses. And third, लगातार सीखते रहें, क्योंकि लर्निंग ही असली अर्निंग है। अपने जीवन में हर नई चीज़ को सीखने का प्रयास करें। और मैंने आपको बताया था कि लर्निंग के माध्यम से आप किस तरह से अपने अर्निंग व्हील को घुमा सकते हैं, मनी व्हील को कैसे घुमा सकते हैं। अगर आप मनी व्हील को घुमाना सीख जाएं तो पच्चीस हज़ार रुपये महीने कमाने वाला आदमी भी करोड़पति बन सकता है। और आप चाहें तो इसकी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, उसको ज़रूर देखें। नंबर फोर्थ, कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा Asset Class चीज़ें खरीदें। मतलब जब भी आपका मन किसी चीज़ को खरीदने का हो तो अपने आप से एक प्रश्न करें, क्या ये चीज़ ऐसी है जिसकी वैल्यू भविष्य में अप्रिशिएट होगी? क्या ये चीज़ ऐसी है जिससे मुझे कोई ना कोई इनकम ज़रूर मिलेगी? अगर आपका जवाब है हाँ, तो ऐसी चीज़ को ज़रूर खरीदें, और यदि आपका जवाब है ना, तो ऐसी चीज़ को ना खरीदें। And the fifth, money inflation को ज़रूर समझें। मनी इन्फ्लेशन का मतलब है कि महंगाई दर जो लगातार बढ़ती जा रही है उससे आपके पैसे की कीमत निरंतर घटती जा रही है। इसीलिए अपने पैसे से पैसा ज़रूर कमाएं, उन्हें ऐसे विकल्पों पर निवेश करें जहां पर महंगाई दर से अधिक रिटर्न आपको प्राप्त हो। जो बात योगीराज ने अपने बेटे लड्डू को बताई और लड्डू ने ये डिसाइड कर लिया कि अब मैं इन चीज़ों को फॉलो करूंगा। अगर ठीक यही बात आप अपने जीवन में भी इंप्लीमेंट करते हैं तो आपको भी असली अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। फ्रेंड्स, अगली वीडियो में हम बात करेंगे cash flow management, money inflation और एक्टिव और Passive Income के रिसोर्सेज कैसे बनाए जा सकते हैं। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं कि आप किस विषय पर मुझसे जानकारी चाहते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।